गुस्सेल क्यों होते हैं भुकर इस दुनिया में अक्सर बहुत से लोगों को कभी न कभी वे वज़े गुस्सा आही जाता है इसमें कोई शक नहीं कि जब इंसान चर्चड़ा सा हो जाता है और किसी चीज़ को लेकर कुछ जादा ही तनाव में रहता है तो उसे वे वज़े गुस्सा आही जाता है वो कहते हैं ना कि अगर व्यक्ति का मन और दिमाग शांत ना हो तो उसे कभी सुकून नहीं मिल सकता अगर हम शीदे शब्दों में कहें तो इंसान का मान से तनाव ही उसके गुस्से की सबसे बड़ी वज़े होता है इसके अलावा अचानक गुस्सा आने का एक बड़ा कारण और भी होता है जिसके वारे में हम आपको बताने चाहरे है जिहां आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इंसान को अचानक और बेवज़े गुस्सा आने का एक सबसे बड़ा कारण भूख भी है अब जाहिज सी बात है कि जब कोई इंसान भूका होता है तो उसे गुस्ता आना लाजमी है क्योंकि जब इंसान को भूक लगती है तो उसे कुछ नहीं सूचता और ऐसी में उसका सुभाव भी बदल जाता है हालां कि इस विशे में एक शोध भी किया गया है और उस शोध में यह पता लगाने की कोशिश की गई है कि आखिर भूके व्यक्ती को जल्दी गुस्ता क्यों आ जाता है इस विशाय के वारे में अमेरिका की एक शोच शात्रा का कहना है कि जब व्यक्ति भूका होता है तो उसकी भावना बदल सी जाती है और तब उसका दुनिया को देखने के नजरिया भी बदल जाता है यानि यदि सीधे शब्दों में कहें तो भूक लगने के कार्ण इंसान का दिमाग यकीनन प्रभावित होता है और ऐसे में इसका असर उसके विचारों पर भी पड़ता है गौरतलब है कि हाली में ऑक्सफोर्ड शब्द कोस ने हैंगरी वर्ड को भी स्विकार किया है जिसका मतलब होता है भूक की वज़े से गुसा आना इसके अलावा शोद करता का कहना है कि उनका मकसद किवर भूक से जुड़ी हुई भावनात्मक एस्थित्यों का मनोवज्यानिक तरीके से अध्यन करना है आपको बता दे कि अब तक 400 से ज़्यादा लोगों पर यह अध्यन किया जा चुका है और इस अध्यन की अनुसार यह पता चला है कि गुसा आना भावनात्मक जागरू तके इस तर से भी तह होता है यानि अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो भूक का असर व्यक्ति के दिवाग पर पढ़ने के कारण उसे गुसा आता है इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें देखते हैं यह बंजारा बीट्स